हेलो दोस्तो, आज मैं आपको बर्फीले और ठंडे सेत्रों में रहने वाले जानवर, इम तेंद्यू के बारे में कुछ रोचक जानकारी बताने वाला हो, जो जानकारी सायद ही आपको पता होगी इम तेंद्यू के बर्फीले सेत्रों में रहते हो, फिर भी वो अन्य तेंद्यू के तरह 80-100 किनोटर प्रती घंटे की रप्तार से दोड़ सकते है फेक्ट नमबर टू, इम तेंद्यू का वजन करीब सत्ताई से 54 किलो के आसपास होता है और इनकी खाल पर ग्रे और सफेर रंग के फर हुआ करते हैं, जो इन्हें बर्फीले सेत्रों में रहने के लिए सिंद्रक्षन प्रदान करते हैं फर्क का मदलब होता है सरे को ढखने वाले कोमर खने बाल, जो कुछ जानवर के सरे पर होते हैं फैक नम्बर 3, सामयनी रूप से बड़ी बिल्यों की आखे पीली या सुन्यर रंकी होती है देकिन हिम तेंद्व आप प्रजाती में आखे हरे या ग्रे रंकी होती है, जो इन्हें बर्फ में देखने के सकती प्रदान करती है Fact No.4 बिली परिवार में दाहार ने बारे जानवर का एक अलग ही महत्व होता है लेकिन हिंग तेंदुआ बिली परिवार का एक ऐसा जानवर है जो दाहार नहीं सकता वो उसी बिली के जीसी आवाद निकाल सकता है अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक और सब्सक्राइब कर देना ठेंक यू